नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका KNOWLEDGE IS CURRENCY में। My self Mehul, यहाँ पर मेरी डिटेल्स दी गई है थोड़ी बहुत, बीच में एक छोटा सा फोटोज़ भी दिया गया, आपको एक टास्क मिल रहा है कि मैं कौन सा हूँ वो भी आप जान सकते हैं अगर आप गैस करना चाहे तो। आज का हमारा ऑब्जेक्टिव ऑफ द लेसन रहेगा trail of the earliest people. जैसे कि इस दिवाली वेकेशन में happy Diwali to all of you first of all. और नया साल यानी कि गुजराती लोग जो विक्रम संवत मनाते हैं उनके लिए नया साल है, तो उनको भी नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। स्वागत है आपका इस चैनल पर। आज का हमारा लेसन का ऑब्जेक्टिव रहेगा on the trail of the earliest people. हम उनके पथ पर चले गए कि वो लोग क्या करते थे और क्यों करते थे और कैसे करते थे। बहुत ही बेसिक सवाल है। इस दिवाली वेकेशन में आप कहीं ना कहीं घूमने जाने वाले हैं, सही है बात। जैसे कि अगर आप गए शिमला, लेट फॉर एग्जांपल, तो आप कैसे जाएंगे? अगर आप बजट का ध्यान रखें तो ट्रेन में, बस में जा सकते हैं। बजट का ध्यान ना रखें तो एयर में भी जा सकते हैं, प्लेन में भी जा सकते हैं और शिप में भी जा सकते हैं। अगर आप घूम घूम कर जाए और बहुत सारी अच्छे अच्छे हमारे पास मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल है। लेकिन 20 लाख साल पहले की बात करें अगर हम, जो कि हंटर और गैदरर की बात है, साफ साफ बात है कि उनके पास ना ही कोई मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन अवेलेबल था, इसलिए उनको जैसे ही जाना था एक जगह से दूसरी जगह, वो यूजुअली ऑन बाय फुट या फिर on the back of animals ऐसे ही जाते थे। सबसे पहले बात है कि वो जाते ही क्यों थे भाई? अगर दूर है, कष्टदायक है तो क्यों जाना? उसके बहुत सिंपल रीज़न है, उनको एक जगह से दूसरी जगह जाना ही पड़ेगा, क्योंकि ऐसा हंटर और गैदरर उनका नाम ही पड़ा है कि वो अपना फूड कलेक्ट कर रहे या फिर हंट कर रहे, इसलिए उनको हंटर गैदरर कहा जाता है। तो उनको फूड के लिए इन सर्च ऑफ फूड एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ेगा। अगर वो एक जगह पर रहते हैं, यानी कि मैं सूरत में हूँ और अगर सूरत में सभी पूरी दुनिया के लोग आ जाएंगे तो खाना अवेलेबल होगा, वो ख़त्म हो जाएगा एक समय के बाद। तो उन लोगों को दूसरी जगह यानी कि मुंबई जाना पड़ेगा, ये फॉर एग्जांपल की बात है। उसीलिए सिमिलरली अगर हंटर से तो हंट करते थे एनिमल को, एनिमल होते हैं वो कोई एक जगह तो रुकेंगे नहीं, वो एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट करते रहेंगे। तो जिनको हंट करना है वो भी उनको फॉलो करेंगे, उसी तरह से उनको भी मूव करना पड़ा। जैसे हमें पता है कि सीजनल होते कई प्लांट और ट्री, वो फ्रूट देते हैं लेकिन कोई कोई सीज़न में देते हैं। अगर इस सीज़न में यहाँ पर एक फ्रूट है तो दूसरी सीज़न में दूसरी जगह पे फ्रूट होगा, तो वो दूसरी सीज़न में उनको वहाँ तक जाना ही पड़ेगा in search of food basically. Similarly पानी एक बहुत ही आवश्यक चीज़ है। जैसा कि हमें पता है कि नदियाँ दो टाइप की होती है, सीजनल या फिर पेरेनियल। पेरेनियल यानी बारह मास, यानी कि बारह महीना उनमें पानी नहीं रहता। जब मानसून सीज़न होगा तब उनमें पानी रहेगा, यानी सूखा होगा तब उनमें पानी सूख जाएगा, तब उनको पानी की सर्च के लिए दूसरी जगह जाना पड़ेगा। और बेसिक है कि अपने दोस्त या फिर रिलेटिव्स को मिलने के लिए भी वो एक जगह से दूसरी जगह बाय फुट जाएंगे, ठीक है। इन सब से क्या होता है कि उन लोगों के बीच शेयरिंग एंड लिंकिंग होता है, उनसे नॉलेज बढ़ता है कि ये लोग की मेथड है वो ये सीखेंगे, इनकी मेथड वो सीखेंगे। जैसे कि मैंने बताया था कि हंटर और गैदरर, उनको फूड कलेक्ट करने या फिर हंट करने की वजह से उनको ये नाम दिया गया है।
लेकिन यह टास्क जो हम समझते हैं उतना ईजी भी नहीं है, इनके लिए कहीं बहुत सारे स्किल्स और नॉलेज की आवश्यकता रहेगी। जैसे कि हंटर है, अगर वो हंट करना चाहते हैं एनिमल या फिर फिश को पकड़ना चाहते हैं पानी में से, तो उनको एक अलर्ट माइंड के साथ क्विक और प्रेजेंस ऑफ माइंड चाहिए। ज़रा से भी भूल चूक होगी तो हंट करने वाला एनिमल होगा वो भाग जाएगा। उसी तरह गैदरर, वैसे हमको पता है कि वो क्या गैदर करते थे, fruit, roots, nuts, seeds, leaves, stalks, eggs, but उनको ये भी पता रहना चाहिए कि कौन सा प्लांट खाने लायक है, कौन सा प्लांट खाने लायक नहीं है, या फिर कौन सी सीज़न में फ्रूट्स आएगा, कौन सी सीज़न में फ्रूट्स नहीं आएगा। ठीक है, ये सब जो ट्रांसपोर्टेशन हम आज यूज़ कर रहे हैं उनका मेन मकसद यही है कि वो हमारी आवश्यकता और टाइम को बहुत ही मिनिमाइज़ कर देते हैं। ठीक, ठीक है, अगर अभी हम नेक्स्ट टॉपिक पे जाएंगे। ये बेसिकली मैंने क्वेश्चंस आपको पूछा था कि वो क्यों ट्रैवल करते थे, उनके लिए स्किल, मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन या थोड़े बहुत पिक्चर्स दिखाए। और अब हम नेक्स्ट जाएंगे टूल्स एंड इट्स यूजेस। ठीक है, वो कौन कौन से थिंग्स यूज़ करते थे, जैसे कि stone tools, wood tools, brown bone tools. उनके यूज़ क्या रहेंगे, टूल्स यूज़ करेंगे तो उनका यूज़ भी होगा, यूज़ है। जैसे कि उन्होंने हंट किया एनिमल्स को तो उनको काटने के लिए उनके बोन या फिर उनकी चमड़ी को अलग करने के लिए वो टूल्स का यूज़ कर सकते हैं, या फिर लकड़ी काटने के लिए जो कि लकड़ी काम आएगी उनको फायरवुड या फिर हंट झोपड़ी बनाने के लिए आदि। फिर वो टूल्स में से दूसरे टूल्स बनाने के, जैसे कि स्पीयर्स और एरोस बनाने के लिए, या फिर एनिमल्स की चमड़ी को काटने के लिए, या फिर वो बार्क ऑफ ट्रीज़ काटने के लिए आदि आदि उनका यूज़ होगा। बहुत ही बेसिक यूज़ है, कोई ऐसे स्पेशलाइजेशन की आवश्यकता नहीं है इसमें। उसी तरह से नेक्स्ट देखेंगे, स्टोन का एक बहुत बेसिक यूज़ हो सकता है कि वो उनसे आग लगाएंगे, लेकिन अभी आग के बारे में हमें कोई बात यहाँ पर दी गई नहीं है। आग के बारे में हम थोड़े टाइम के बाद जानेंगे। स्टोन का यूज़ करके वो ज़मीन को डिग करते थे, यानी खोद काम करते थे, उन उनमें से एडिबल रूट्स को निकाल कर उनको खाते थे। ओके, उसी तरह जो चमड़ी वाले कपड़े वो पहनते थे, जैसे कि यहाँ पर आपको दिखाया गया है, कपड़े उनके बहुत ही अलग टाइप के रहेंगे, रेकी, ठीक है। तो वो जो चमड़ी वाले कपड़े उनको स्टिच करके, यानी उनको मार मार के उनको जॉइंट करके उनको जॉइंट करेंगे, यानी सिलाई का काम जो हम आज करते हैं वो लोग वो पत्थर से करते थे, उनको मार मार के, ठीक है। और next places to live sites, आपको पता है क्या होता है? साइट्स ऐसी जगह है जहाँ से उनको हंटर्स और गैदरर्स के रहने के एविडेंस हमको मिले हैं। नॉर्मली, यूजुअली और बहुत ही बेसिकली वो नियर वाटर मिले हैं, वाटर यानी रिवर्स या फिर लेक्स के किनारे के आसपास। ऐसे तीन साइट दी गई है इस चैप्टर में, भीमबेटका, हुंसगी और कुरनूल केव्स। भीमबेटका है जो सेंट्रल India में एमपी में आता है, और हुंसगी और कुरनूल केव्स साउथ India में आते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमें जो स्टोन अवेलेबिलिटी मिलती है, क्योंकि स्टोन में से टूल्स बनाएंगे तो स्टोन वाली जो उनकी चिप्स और वेस्ट पड़े होंगे वहाँ से फैक्ट्री साइट्स का अंदाज़ा हो सकता है। उसी तरह से कई साइट्स ऐसी होती कि वहाँ पर हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट्स दोनों होगी, वो काम भी करेंगे और रहेंगे भी।
जो भीमबेटका एमपी के साइट है वहाँ पर केव्स और रॉक शेल्टर्स बनाए गए थे। शेल्टर्स की क्या आवश्यकता पड़ेगी उनको, क्योंकि उनको तो ऐसे ही रहना जंगल में, जंगल में रह के। लेकिन बारिश, विंड या फिर हीट, गर्मी में उनको एक शेल्टर के रूप में केव्स और रॉक शेल्टर्स मदद रूप होते थे। यूजुअली ये विंध्या और डेक्कन प्लेटू में पाए जाते थे, close to Narmada valley. Okay, making stone tools. Stone tools दो प्रकार से बनाएंगे, stone on stone and pressure flaking. ये दोनों मेथड बहुत ईजी है। स्टोन ऑन स्टोन में दोनों पत्थर जो होते हैं, एक हैमर और एक कोर, उनको दोनों एक एक हाथ में पकड़ेंगे और उनसे, उनकी मदद से, हैमर की मदद से कोर को हम शेप देंगे। उसी तरह से प्रेशर फ्लैकिंग में जो कोर होता है उसको ज़मीन में डाट कर हैमर के जो हाथ में पकड़ कर उसकी एक्स्ट्रा चिप्स को निकाल कर उसको शेप देकर उनको टूल्स बनाते थे। अभी हमने पिछले में बात किया था कि पत्थर से हम फायर का भी वो दोनों को टकरा कर फायर की चिंगारियाँ बना सकते हैं, लेकिन जो फायर है उसका एविडेंस भी मिला है, एसिस ऑफ ट्रैश मिला है, जैसे कि कुरनूल के उसमें साउथ में। अब फायर का यूज़ तो बेसिकली एक लाइट सोर्स या फिर मीट को पकाने के लिए या फिर प्राणियों को डराने के लिए, जो स्केरी एनिमल्स होते हैं उनको, ठीक है। अभी हम बात करेंगे बारह हज़ार साल पुरानी बात। वहाँ कुछ ऐसा हुआ कि क्लाइमेट में बदलाव आना शुरू हो गया, वार्म कंडीशंस हो गई, ग्रासलैंड डेवलप होना शुरू हो गए और एनिमल्स जो ग्रासलैंड पे डेवलप डिपेंड करते थे उनकी संख्या में भी बढ़ोतरी हुई। और बढ़ोतरी होगी तो ऑब्वियसली कि हंटर्स उनको फॉलो करेंगे, उनके बारे में लर्न करेंगे, उनकी फूड हैबिट्स के बारे में सीखना शुरू किया, ब्रीडिंग सीजन्स के बारे में जानना शुरू किया, हर्डिंग करना और रेयरिंग करना उसके साथ साथ शुरू हो चुका है, और साथ में फिशिंग वो भी काम सब शुरू होने लगा। उसी तरह से ग्रेन बेयरिंग ग्रासेस भी डेवलप होना शुरू हुए। ग्रासेस में सिर्फ वो घास फूस ही नहीं आएगा, उसमें जो हम गेहूँ बाजरा वो सब खाते हैं उसके भी ग्रासेस एक प्रकार से वो ग्रास ही कहलाएंगे। और वहाँ से उनको एज ए कलेक्टेड करना शुरू किया एज ए फूड, और जानने लगे कि ये कैसे ग्रो होगा, इनको कैसे बोया जाएगा, इनको कैसे आवश्यकता है, और उन स्टेप बाय स्टेप उन्होंने उनको ग्रो करना सीख लिया, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा उन साइट्स के बारे में, भीमबेटका, हुंसगी और कुरनूल के, ये फायर एज अ एग्जाम्पल, ठीक है। अभी हम यहाँ पर लिखा है पेलियोलिथिक, नियोलिथिक और मेगालिथिक साइट्स, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारी साइट्स भी दी गई है, ये भीमबेटका है। हुंसगी में हमको लाइमस्टोन टूल्स का भी एविडेंस मिला है। बारह बारह हज़ार साल पहले ग्रासलैंड डेवलप हुए। टाइमलाइन ऑफ स्टोन एज, तीन टाइप की टाइमलाइन है, पेलियोलिथिक, मेसोलिथिक और नियोलिथिक। बारह हज़ार से लेके पिछले बीस लाख साल तक जो टाइम पीरियड बनाएंगे उसको हम पेलियोलिथिक कहेंगे, ओल्ड स्टोन एज। यहाँ पर हम उसको फर्दर डिवाइड कर सकते हैं लोअर, मिडल और अपर। ये जो पेलियोलिथिक टाइम पीरियड है करीबन 99% ऑफ ह्यूमन History का टाइम रखता है अपने पास। उसके बाद नेक्स्ट है मेसोलिथिक। मेसोलिथिक में जैसे कि माइक्रोलिथ फाउंड होना शुरू हो गए, माइक्रो यानी थोड़े बारीक टाइप के टूल्स, और उस टूल्स में माइक्रोलिथ फाउंड हुए, सोज और सिकल्स। ये टाइम पीरियड है करीबन बारह हज़ार साल से दस हज़ार साल तक। फिर उसके बाद आया नियोलिथिक। नियोलिथिक यानी और नए नए ज़्यादा टूल्स, जैसे कि जो पेबल्स और स्मॉल स्मॉल पॉलिश्ड शेप्ड वाले टूल्स मिलना शुरू हो गए, ठीक है। इसका टाइम है जो करीबन दस हज़ार दस हज़ार साल से अभी तक का हम गिन सकते हैं। अभी तो बहुत एडवांस हो चुके हैं सब कुछ, फिर भी बेसिक है। ये बहुत ही प्यारा सा ऑस्ट्रिच यहाँ पर दिखा गया है, क्योंकि ऑस्ट्रिच जो है India में उसके अवशेष मिले हैं। During palaeolithic time eggshells found है उनके, कहाँ पर? महाराष्ट्र में पटने, नॉट पटना, पटने, एन ई। और उनमें से बीड्स बनाए थे, माला बनाई जाती थी और उन, उनके अंदर डिज़ाइंस एनग्रेव की गई थी। आज कहाँ है? आज शायद नॉर्थ अफ्रीका के उस साइड के इलाकों में ऑस्ट्रिचेस फाउंड होते हैं। वो पता है ना आपको, वो ज़मीन में अपना सिर डाल देते हैं, वही। उसी तरह से रॉक पेंटिंग हुई, जो केव्स और रॉक शेल्टर्स थे उसकी जो वॉल्स होती थी एमपी और यूपी में, वहाँ पर रॉक पेंटिंग पाई गई है। वो उनके कलर्स थे वो मिनरल्स या फिर वो अलग अलग नेचुरल्स थे, वो कोई आर्टिफिशियल बनाए नहीं थे, नेचुरल कलर्स थे। फिर हुंसगी एक पेलियोलिथिक साइट थी, मैंने बताया था, वहाँ पर लाइमस्टोन से मेड स्टोन स्टूल मिले हैं, वो एक हैबिटेशन कम फैक्ट्री साइट्स थी। उसी तरह से एक एग्जांपल है फ्रांस का। फ्रांस में भी एक केव पेंटिंग मिली थी, उसके जो कलर्स थे वो मिनरल्स, आयरन ओर्स और ओचरे में से बने थे। और यूजुअली ये जो पेंटिंग्स होती थी उनको सेरेमनियल ओकेशंस में बनाई जाती थी। तो अगर आप भी इमेजिन करें कि आप रॉक शेल्टर में रहते थे, आज शाम को आपको वो रॉक की वॉल पर पेंटिंग करनी है, तो आप कौन से कौन से कलर चूज़ करेंगे? आज हम जो चप्पू यूज़ करते हैं टू कट एनीथिंग, या फिर कैंची यूज़ करते हैं, सीज़र यूज़ करते हैं, उसी तरह से उस टाइम में जो स्टोन टूल्स थे उससे आज हम कहीं एडवांस टूल्स यूज़ करते हैं। ओके, और ये जो पूरा टास्क का हमने विवरण किया, उसमें कौन सा काम मेन करते थे, कौन सा वुमेन करते थे, कौन सा बच्चे करते थे, या फिर तीनों मिलकर करते थे, उसके बारे में कोई डिटेल्स दी गई नहीं है। ठीक है, तो ये चैप्टर बहुत ही ईजी था, ये हमने आज पढ़ लिया। नेक्स्ट चैप्टर है growing food and rearing animals, तो हम नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे। तब तक के लिए शुक्रिया और धन्यवाद। ये सब बहुत ईजी है आपके लिए। जो मैं एक बहुत ईजी बात बताना चाहता हूँ, कोई भी टॉपिक आप रीड करें, फिर उसको आ, सुने, उसके बाद उसको पढ़ाए, टीचिंग करें, सब कुछ साथ में करें। ठीक है, धन्यवाद।